अबनने की एक वज़े है कि आपके रुची नहीं आ रही है उस चीज़ जैसे मैं ऐसे बहुत बच्छों से बिलता हूं बोलते हैं कि हमारा ध्यान कमजोर है हमारी कंसेंटेशन पावर ही कंसेंट करने पाते हैं कि कुछ फेलते हैं तो सब खेलते हैं करें कि था वीडियोगेम कैसे रहती है पबजी खेलते हैं करते हैं सामने कर आई के लोग गोरी कैसी रहती है तो उससों में उसक्राइब नहीं होता है तो फिल्लिंग में भी बैटिंग में द्यान देदाए अगर आपका ध्यान ठीक नहीं नहीं लग रहे तो इस सम्वें तक पावर की कमी नहीं आपकी अपकी कंसेंटेशन पढ़ाई में इस नहीं वह समinhao कि आपको उसमें इंट्रस्थ्स नहीं आपको समें आघए तो अगर दिक्कत रूची की तो दो समधान ने पहला को पहले वह सेगमेंट पढ़ी जिनमें उन क्या पूर ये जैसा मिद्हाल में रूची आंतरवफर की कि दो घंटे में थून बन जाती है सोगे में रहेगे दूसरा कंसेंट्रेशन भंग होती है इसलिए क्योंकि आप खुछ को मशीन की तरह इस्तेमाल करने लग जाते हैं कि अगर कोई आपके आसपस आप से यह कहें कि मैं तो छे घंटे राद बर पड़ता रहा इतनी कंसेंट्रेशन से कि एक सेकिंड को हिला भी नहीं तो यह सब देकार की बातें आम तो रपे इसा नहीं होता है कुछ देवताओं को छूड़ दें तो मनुस्यय योनी में ऐसा आम पर नहीं होता है ने यह कि पुछों आपसे यह वह नहीं है कि मैं तो इतना ध्यान से पढ़ रहा था प्ड़ूस से बारात गुजर एक पता भ तो इसने गहराई से पढ़ रहा था ऐसे मूर्खों की वातों मैं नहीं आना है यह सब देकार की बाते हैं सामान्य नियम यह कि कि अगर गहराई से पड़ रहे हैं हर 50 मिनिट हर फट्समान मिनिट रहे घंटे के पास ब्रेक जरूर लिजी एक घंटा पड़ी ब्रेक लिए जैसे मैं तो कि मेरी चैलेंज कर सकता हूँ कि मैं आज भी लगवग आप सबसे ज्यादा ही पड़ता हूँ तो मुझे लगता है कि मेरा पुरे दिन फिराव होगे मुझे पड़ने के इतना स्वाख मुझे एक्जाम निए देना मुझे पड़ने का शौख है इसके लिए आज तक याद नह कि दूब के पढ़ता हूं लेकिन जैसी आधा खंटा खत्म होता है मुझे ब्रेक चाहिए कम से कम दो मिनट का ब्रेक का मतलब कि ऊठ गए पानी पी लिया ऐसे ही घर में कोई बच्चा है तो उसी को थोड़ा शेड लिया थोड़ा चूटी काड़ दी उसको मजा कर लिया घंटे में एक वीडियो गेम खेली दो मिनिट की या किसी को परशान कर लिया थोड़ा से हसी मजा कर लिया या पान ही पी लिया कम से कम मुठ के बार इतना होते ही दिमाग फ्रेश हो जाता है फिर आप उसी कंसेंटेशन की लेवल पर फिर से पढ़ता है तो आप मेंसे जो तो पढ़ाई ठीक से होगी कंसेंट्रेशन कमजोर होने की तीसरी वज़े यह होती है कि आप किसी उधेड़ में कोई स्ट्रेस है आप पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन चिंता है कि मैसेज क्यों नहीं उसका अब तक आजाना चाहिए था चिंता यह समय हो रही है या चिंता यह है कि मा की ताल चाहिए ऐसको तर्फ़ जिसेंट नहीं है इतने सारे तनाव को जहलते हैं तो अगर कोई ऐसा डिस्ट्रेक्शन है किसी वजह से कि वह क्या सोच रहा होगा वह क्या कर रही होगी बाबुजी क्या कर रहे होंगे तो पहले सुने पड़ा लेजिए फिर बढ़ने बैठिए कोई कि एक्स्टर्नल सौर्स ऑफ डेविएशन अगर है जिसके वैसे नहीं तो ठीक ऐसी चीज़े जो अभ्यास से आती जाती है शुर्में कम होगा धिरे-धिरे बढ़ेगा बढ़ते बढ़ते फिर एक लेवल ऐसा आता है जहां आपको कभी-कभी सच में एक घंटा एहसास ही नह सब्सक्राइब करने के सबसे बढ़े तरीक है खेलो पूरी चेतना एक आग्र होती है आप पाएंगे कि एक समय के बाद पढ़ने में भी लगभग उस लेवल का कंसेंट्रेशन बनने लगेगा लेकिन टाइम रखता है फोड़ा अभ्यास कीजिए मेहनत कीजिए हो जाए ए मेरा उन में बहुत विश्वास नहीं यह आपकी चोईस की बाद है